अगर अच्छी लगी मेरी वीडियो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिल सके मेरी कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन अगर दोस्तो मैं शाहिद कान और आप देख रहे हैं मारसल गुरू चैनल आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ ब्लूटूथ माइक क्यू नाइन जी है दोस्तो इस माइक को आज मैं ओपन करूंगा और इसके अंदर क्या चीज़े सारी चीज़े आपको दिखाऊंगा और इ इसको ओपन करते हैं सबसे पहले मैं इसके ऊपर का टॉप कॉवर रिकाल दूँगा इसे इस तरह थ्रेड रहता है इसे घुमा कर खोल देंगे इसके अंदर ये देखिए ये एक छोटा सा माइक लगा हुआ है पोर्टेवल माइक है और ये आपको दिख रहा है इसके नीचे ये प्लास्टिक लगी हुई है ये जो है प्लास्टिक इसे हम निकाल देंगे ये प्लास्टिक कॉबर है इसको हम निकाल देंगे इसके अंदर SCREW रहता है नीचे उपर दोनों PLASTIC है यह हम निकाल देगे तो निकालते हैं PLASTIC इस तरह PLASTIC glued आप रहता है इसे किसी SCUDAVर या BLEAD के सारे आप निकाल सकते हैं और यह देखिए इसके अंदर 4 SCREW है उपर की तरफ 4 SCREW है और नीचे की तरफ आठ इस्कूरू है यह चार और आठ इस्कूरू बारा इस्कूरू हम खोल देंगे इस तरह एक छोटे स्कूरू डेवर से हम आठ इस्कूरू खोल देते हैं तो यह देखिए हम सारे स्कूरू खोल दिये हैं और इस माइक का टॉप एंड बाटम अलग अलग हो गया है अब हम इसे सारे वायर जैक लगे होते हैं कोई आपको सॉल्डरिंग खोलने की जरूवत नहीं है सॉल्डरिंग की जरूवत नहीं परेगी यह साइड कॉवर हमने निकाल दिया दोनों साइड कॉवर निकाल देंगे अब हम इसके बाद माइक का जैक निकाल देंगे टॉप पे जो माइक है उसका जैक हम पहले निकाल देंगे यह निकल गया माइक अलग हो गया अब हम बॉटम में एक जैक यूएसबी पॉर्ट की होती है और एक बैटरी की हम दोनों को निकाल देंगे तो यह अलग हो गया यह बैटरी है इसके अंदर बैटरी है और यूएसबी पॉर्ट यह अलग हो गया यह देखिए यह यूएसबी पॉर्ट है जिसे हम power bank के लिए भी यूज़ कर सकते हैं और USB भी यूज़ कर जाकते हैं गाने बजाने के लिए कोई song आपको बजाना हो तो USB यूज़ कर सकते हैं अब ये देखिए ये एक cover है speaker के उपर इसे हम हटा के दिखा देते हैं ये एक speaker है buffer speaker और ये दूसरा speaker इसके अंदर अच्छी खास बात ये है के double speaker है buffer speaker तो इसका high volume होता है ये ये अब हम यहाँ पे तीन screw है इस तीन screw को open कर देंगे तो हमारी battery निकल आएगी ये छोटे छोटे तीन screw है तो इस तरह हमने तीन screw open कर दिया है और ये cover अलग हो गया और इसके साथ ये नीचे battery है ये देखिए हमारी battery बड़िया असानी से निकल आई कोई soldering की जरुवत नहीं पड़िया आपको बस एक छोटा सा screw driver की जरुवत है ये 4.5 volt battery है 2600 mAh की battery है ये 4.5 volt तो इस तरह हमने ये battery अलग कर दिया बस एक screw driver के मदद से अब हम वापस से फिर mic fitting कर देंगे जिस तरह हमने तीन screw खोला लगा कर सारे screw लगा कर mic को fit कर देंगे और ये हमने mic fit कर दिया दुबारा से ये जो plastic cover था screw के उपर ये भी लगा देंगे दोस्तों बहुत से लोगों को ये पता नहीं होता है कि ये किस तरह खुलेगा तो ये plastic निकालेंगे तो automatic आपको पता चल जाएगा इसके अंदर screw है और ये हमने फिर से fitting कर दिया ये battery हमने अलग से निकाल ली है ये battery market में आसानी से मिल जाती है तो आज के लिए इतना ही दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में कोई नई tips के साथ तो